My channel. I hope आप लोग को वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो please like share and subscribe करना ना भूलिए। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग देखने वाले हैं address and address group object के बारे में। Address and address group object कैसे हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं FortiGate firewall पे एंड क्या इसका बेनिफिट है, ये सारा कुछ हम लोग वन बाय वन करके क्या करने वाले हैं इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं Address Object के बारे में। Address object on FortiGate firewall. तो जैसा मतलब कि हमने देखा था अदर फायरवॉल्स के वीडियोस भी हम लोग देख चुके हैं, तो जैसा अदर firewall Address Object को सपोर्ट करता है वैसे ही हमारा FortiGate firewall भी क्या करता है, Address Object को सपोर्ट करता है। ठीक है, नेक्स्ट जनरेशन firewall में ये फीचर होता है कि हम लोग क्या कर सकते हैं, within the policy and NAT हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट यूज कर सकते हैं। एंड ऑब्जेक्ट यूज करने से हमारा कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, सिंप्लीफाई हो जाता है। हमारा जो एडमिनिस्ट्रेटिव बर्डन है वो क्या हो जाता है, और लेस हो जाता है। हम लोग एडमिनिस्ट्रेटिव बर्डन को कम कर पाते हैं। कैसे? तो हम लोग क्या करते हैं, एक सिंगल ऑब्जेक्ट को एज पर रिक्वायरमेंट बनाते हैं, क्रिएट करते हैं, और उस सिंगल ऑब्जेक्ट को हम लोग क्या कर सकते हैं, मल्टीपल प्लेसेस पे रीयूज कर सकते हैं। कैसे रीयूज कर सकते हैं वो चलिए हम आपको एक एग्जाम्पल देके बताते हैं। जैसे हमने ये टोपोलॉजी ले रखा है, ठीक है, ये इसमें क्या है, इस टोपोलॉजी में हमारा क्या है, ये जो होस्ट वन एंड होस्ट टू जो है ये हमारा लैन यूजर है और लैन होस्ट है। तो अगर अभी हम लोग बात करें इस टोपोलॉजी के हिसाब से ये Lab है, और अगर हम लोग firewall की बात करें तो मैंने firewall लॉगिन कर रखा है और यहाँ पे देखो आपको सिंगल रूल दिख रहा है, जो कि एक रूल हमने क्रिएट किया है और एक रूल मतलब कि प्री डिफाइंड आया है FortiGate firewall की तरफ से बन के। बट अगर आप कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करते हो या रियल Network में वर्क करते हो तो आपको Network को सिक्योर करने के लिए मल्टीपल पॉलिसीज की जरूरत पड़ती है। वहाँ पे हजारों पॉलिसीज हो सकते हैं, लाखों पॉलिसीज हो सकते हैं, दस हजार पॉलिसीज हो सकते हैं, ठीक है, एज पर रिक्वायरमेंट। तो मैं यहाँ पे क्या कंसीडर कर रहा हूँ कि ये हमारा जो होस्ट है इससे इंटरनेट को कम्युनिकेट कराने के लिए एंड मल्टीपल सर्विसेज कम्युनिकेट कराने के लिए अगर एक, एक टाइम के लिए आप मान लो कि कहीं हमें यहाँ पे हंड्रेड पॉलिसीज की जरूरत पड़ी, हमने क्या किया, host one and host two को हमें हंड्रेड सर्विसेज से कम्युनिकेट कराना है, हंड्रेड पॉलिसीज पे कम्युनिकेट कराना है, हंड्रेड डेस्टिनेशन के लिए कम्युनिकेट कराना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हंड्रेड रूल्स बनाने पड़ेंगे FortiGate firewall पे। अब उस हंड्रेड रूल को बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हर, हर रूल में क्या होगा, आपको सोर्स Address की जरूरत पड़ेगी एंड डेस्टिनेशन Address की जरूरत पड़ेगी। तो डेस्टिनेशन तो ठीक है अपना डिफरेंट हो जा रहा है, बट सोर्स Address क्या है, हर एक पॉलिसी में क्या हो रहा है, सेम हो रहा है। तो सोर्स Address को हर एक पॉलिसी में मैन्युअली ऐड करने के बदले हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग सिंपली एड्रेसेस में जाके एंड सिंपली एक जो हमारा सोर्स वन है, होस्ट वन है, उसके आईपी का एक ऑब्जेक्ट बना देंगे एंड उस ऑब्जेक्ट को हम लोग क्या कर सकते हैं, मल्टीपल पॉलिसीज में हम लोग रीयूज कर सकते हैं। मैं आपको पॉलिसीज में जाके दिखाता हूँ एक बार कहाँ पे हम लोग अपना ये Address Object यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए अभी करेंटली जो हमारा रूल बना हुआ है, अगर इस रूल की हम लोग बात करें तो करेंटली जो हमारा सोर्स Address है वो उसमें हमने क्या किया है, ऑल, मतलब कि सारे जो हमारे एड्रेसेस हैं डिफ़ॉल्ट एड्रेसेस को बेसिकली हमने क्या कर रखा है, अलाउ कर रखा है, जिसके बेस पे क्या हो जाएगा, हमारे ए टू जेड जो Address है, ये मतलब कुछ भी Address हो वो सारा क्या हो जाएगा, अलाउ हो जाएगा। अगर हम लोग सारा कुछ अलाउ कर रहे हैं अपने firewall के थ्रू तो क्या होगा, firewall लगाने का कोई फायदा नहीं है। ये देखिए जो हमारा ऑल होता है उसका मतलब क्या होता है, zero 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 slash zero, मतलब कि कुछ भी अलाउ हो जाएगा कोई भी इंटरफेस के लिए। तो अगर ऐसा Network हम लोग अलाउ कर रहे हैं तो हमारे firewall का कोई मतलब कि यूज ही नहीं है, क्योंकि क्या हम लोग सारा कुछ इनसाइड आउटसाइड हर एक जगह अलाउ कर रहे हैं, जिसमें क्या अटैकर इजीली हमारे इंटरनल रिसोर्सेज को एक्सेस कर पाएगा, कुछ भी कर पाएगा। तो इन that case हम लोग क्या करते हैं, जब भी रियल टाइम में हम लोग अगर कोई पॉलिसी बनाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, स्पेसिफिक सोर्स, कौन सा एक पर्टिकुलर, मान लीजिए एक, एक यूजर है या दस यूजर है या कितने यूजर है, उस पर्टिकुलर यूजर्स के लिए हम लोग क्या करते हैं, पॉलिसी अलाउ करते हैं। एंड उस पर्टिकुलर यूजर के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, Address क्रिएट कर सकते हैं। तो Address अगर हमें क्रिएट करना हो तो देखिए यहाँ पे अगर ऐड पे आप जाइएगा तो एड्रेसेस में जाके यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन आ रहा है। एक तो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, और दूसरा कहाँ से क्रिएट कर सकते हैं आप, एड्रेसेस जो हमारा ये है टैब है, पॉलिसी एंड ऑब्जेक्ट के अंदर एड्रेसेस जो टैब है वहाँ पे जाके आप क्या कर सकते हैं, Address Object क्रिएट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे अभी बात करें, अगर अभी हम लोग Address टैब की बात करें तो यहाँ पे ऑलरेडी कुछ pre defined address object already यहाँ पे क्रिएटेड है, जो कि हम लोग क्या कर सकते हैं, डिलीट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये FortiGate के तरफ से बना हुआ है। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एक बार मैं चलता हूँ वापस Address टैब पे, एंड यहाँ पे देखिए ये आईपी एंड सबनेट रेंज में बना हुआ है, ये हमारा प्री डिफाइंड जो है Address Object है। अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो इस पे इसको क्या कर सकते हो, व्यू कर सकते हो, क्लोन कर सकते हो, बट इसको क्या कर सकते हो, डिलीट नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि ये प्री डिफाइंड FortiGate की तरफ से कॉन्फ़िगर्ड आया है। ये हो गया हमारा आईपी एंड सबनेट टाइप का हमारा ऑब्जेक्ट, Address Object हो गया। फिर नीचे देखो तो FQDN मिल रहा है हमें। FQDN में क्या होता है, हम कंप्लीट अपने Address को ये करते हैं, जैसे gmail.com हो गया, login.microsoft.com, ये, ये क्या है, एग्जाम्पल ऑफ FQDN है, जो कि ऑलरेडी यहाँ पे कुछ FQDN प्री डिफाइंड है। और फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, Address Group की अगर बात करें तो अगर मान लीजिए कि हमें किसी एक पर्टिकुलर इसके लिए, अगर हमारा होस्ट वन है, होस्ट वन के लिए हमें ये दो Address एक इसमें चाहिए तो हम लोग दोनों अलग अलग अलाउ नहीं करेंगे, इसका क्या करेंगे, एक ग्रुप बना देंगे। तो दो या दो से ज़्यादा जब एड्रेसेस को हम लोग कंबाइन कर देते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Address Group के नाम से जानते हैं। ये तो हो गया हमारा Address Group, I hope आप लोग को पता चल गया होगा। अब क्या होता है, Address Group में जब हम लोग बात करते हैं तो Address Group मतलब कि Address Group में हम लोग IPv4 and IPv6 दोनों के लिए Address Group कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। इसका टाइप होता है कुछ टाइप की हम लोग बात कर लेते हैं। अगर हम लोग टाइप की बात करें तो सबसे पहले तो आईपी एंड नेट मास्क, आप क्या कर सकते हो, एक सिंगल आईपी अलाउ कर सकते हो, आईपी जो है वो एक सिंगल आईपी स्लैश थर्टी टू पे अलाउ कर सकते हो, या फिर नेट मास्क आप क्या होल सबनेट को अलाउ कर सकते हो। तो ये एक टाइप ऑफ Address Object हो गया। फिर आईपी रेंज हो गया, किसी एक सबनेट में आपको 10 पर्टिकुलर आईपी ही चाहिए तो उसके लिए आप आईपी रेंज यूज कर सकते हो और उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो। फिर एफक्यूडीएन जो मैंने बताया आपको, फुल्ली क्वालिफाइड डोमेन नेम, मैंने अभी आपको दिखाया था, ये जैसे जीमेल डॉट कॉम हो गया, log in dot Microsoft dot com हो गया, ये क्या हो गया, एफक्यूडीएन हो गया। इसके बाद क्या आता है हमारा, इसके बाद आता है जियोग्राफिकल, ठीक है, जियोग्राफी जो आता है उसमें क्या होता है, एरिया, एरिया के बेस पे आप क्या कर सकते हो, Address Object क्रिएट कर सकते हो। फिर इसके बाद आता है हमारा डायनेमिक Address का टर्म। डायनेमिक Address क्या होता है, डायनेमिक Address में क्या होता है, collection of addresses that are integrated from external sources. External sources से जो हमारे एड्रेसेस रिसीव होते हैं उनको हम लोग किस नाम से जानते हैं, डायनेमिक एड्रेसेस के नाम से जानते हैं, जिसमें बेसिकली क्या firewall उस Address आ, उसमें कितने एड्रेसेस हैं क्या है वो मैनेज नहीं करता है, वो एक्सटर्नल सोर्सेस के द्वारा मैनेज होता है। अगर हम लोग एग्जाम्पल की बात करें तो एक्टिव डायरेक्टरी हो जाएगा। अगर हम लोग यहाँ पे रियल टाइम की बात करें तो हम मैं क्या करता हूँ, एक Address क्रिएट करके दिखाता हूँ आपको। Address पे क्लिक किया मैंने और अगर टाइप ऑफ Address में जाओगे तो ये देखो सबनेट हो गया, आईपी रेंज हो गया, एफक्यूडीएन हो गया, जियोग्राफिक हो गया, डायनेमिक हो गया। फिर डिवाइस मैक, डिवाइस मैक में क्या आता है, हम लोग मैक Address के बेस पे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। मैं वन बाई वन करके ये सारा आपको क्रिएट करके दिखाऊंगा। अभी हम लोग बात कर रहे थे डायनेमिक, तो डायनेमिक का जब हम लोग बात करते हैं तो डायनेमिक में अगर आप देखिएगा तो clear pass, fabric connector address, forty NAC tag, forty voice tag, single sign on, switch controller NAC policy tag, ये सारा क्या है हमारा dynamic type of address group है। इसमें क्लियर पास की अगर हम बात करें तो क्लियर पास क्या है हमारा, बेसिकली अरूबा के द्वारा डेवलप्ड एक नैक ये है जो क्या करता है हमारे security पॉलिसीज को और मतलब कि हमारे यूजर इसको क्या करता है, कंट्रोल करता है। अगर हम लोग 40 नैक टैग की बात करें या फिर हम लोग क्या करते हैं 40 वॉइस टैग की बात कर लें तो इसमें किसका मतलब कि ये किस लिए पर्टिकुलर यूज होता है हमारे, जैसे कि सिप के लिए यूज होता है या फिर दूसरा क्या हो गया हमारा वी आई ओ पी जो हमारा मतलब कि वॉइस प्रोटोकॉल्स होते हैं उसके लिए यूज होता है। सिंगल साइन ऑन किसके लिए यूज होता है आप लोगों को ऑलरेडी पता है। तो ये सारी चीज़ें अभी अवेलेबल नहीं है, तो ये हम लोग सेपरेट एक वीडियो में पढ़ने पढ़ेंगे हम लोग कि डायनेमिक Address क्या होता है। बाकी रेस्ट ऑल जो मतलब कि बाकी के सारे एड्रेसेस है, ये IP, net mask, IP range, FQDN, geographic and हमारा डिवाइस, ये सारा मैं आपको कॉन्फ़िगर करके वन बाई वन दिखाने वाला हूँ। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मैंने ये कुछ डिटेल लिख रखे हैं जो हमारे मतलब कि डायनेमिक Address के टाइप होते हैं उसके। ये मैं वन बाई वन करके सारे बताने वाला नहीं हूँ, आप इसको वन बाई वन करके एक बार रीड कर लेना। जैसे मैंने अभी बताया क्लियर पास क्या है, क्लियर पास हमारा क्या है, एक NAC solution developed by Aruba है, ठीक है, जो कि इंटीग्रेटेड है हमारे FortiGate firewall के साथ। फिर फैब्रिक कनेक्टर क्या है, ये क्या करता है, आईपी Address रिट्रीव करता है from SDN software defined network, जैसे कि पब्लिक और प्राइवेट क्लाउड हो गया, हमारा कनेक्टर हो गया। फोर्टिनेक किसके लिए यूज होता है, ये भी क्या करता है, आईपी Address कलेक्ट करता है, किससे, फ्रॉम फोर्टिनेक। किसके लिए यूज होता है, use for dynamic firewall policy, dynamic firewall policy के लिए यूज होता है, आइडेंटिटी बेस्ड पॉलिसी के लिए यूज होता है, डिवाइस बेस्ड पॉलिसी के लिए यूज होता है। फिर हमारा जो 40 वॉइस टैग होता है वो किसके लिए यूज होता है, IP and MAC addresses collected from 40 voice, ठीक है, फॉर वॉइस रिलेटेड पॉलिसी के लिए यूज होता है, जैसे कि हमारा प्रोटोकॉल हो गया वायोप एंड एसआईपी जो मैंने अभी आपको बताया। फिर single sign on, single sign on के ऑथेंटिकेशन के लिए मतलब इसके लिए यूज होता है, ठीक है, ऑथेंटिकेशन सर्वर के लिए यूज होता है, सिंगल साइन ऑन के लिए यूज होता है, फिर अदर सर्विसेज के लिए यूज होता है। Switch, switch control NAC policy tag क्या है हमारा, network segmentation and access control के लिए यूज होता है। तो ये तो हमारे थे, ये क्या थे हमारे type of dynamic address object, ठीक है। तो ये हम लोग सेपरेट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, बट मैंने क्या किया कि कौन-कौन से टाइप होते हैं उसके मैं, आ, मैं क्या किया बेसिक पॉइंट्स कवर कर लिया कि कौन से मतलब कि पर्टिकुलर जो हमारा डायनेमिक ऑब्जेक्ट, Address Object है उसका क्या वर्क है वो मैंने कवर कर लिया। और ये इसका जो Lab है वो हम सब सेपरेट वीडियो में देखने वाले हैं, जब हम लोग या तो फॉर एक्टिव डायरेक्टरी इंटीग्रेट करेंगे, एलडैप इंटीग्रेट करेंगे, या फिर हमारा अगर हम लोग फोर्टिनेट सिंगल साइन ऑन ये करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं फोर्टिनेट में, तो हम लोग उस एड्रेसेस में हम अपना डायनेमिक Address कवर करने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं, हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग क्या देखने वाले हैं, अभी हम लोग देखने वाले हैं बाकी सारे Address, Address ऑब्जेक्ट्स जैसे subnet, IP range, FQDN, geography and device MAC address. मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया ये किस लिए यूज होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली कॉन्फ़िगर करके देखने वाले हैं। मैं गया एड्रेसेस में, एड्रेसेस में जाके मैं क्या करता हूँ, क्रिएट न्यू पे एड्रेसेस पे ये करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है, वो मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले तो नेम, आप नेम अपने कन्वीनियंस के हिसाब से दे सकते हो कि कौन सा नेम देना है। फिर यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, आप कलर चेंज कर सकते हो बेटर आइडेंटिफिकेशन के लिए। जो हमारा मतलब कि ऑलरेडी जो हमारा टैब है, जो हमारे एड्रेसेस है, उसमें ये अलग दिखेगा और आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो। फिर कौन से Address, कौन सा टाइप का Address आप बनाना चाहते हो, फिर उसमें उसका डिटेल, कौन से इंटरफेस के लिए आप इंटरफेस इंटरफेस भी सेलेक्ट कर सकते हो, कौन से पर्टिकुलर इंटरफेस के लिए आप इसको बनाना चाहते हो। फिर static route configuration, static route configuration मतलब क्या, अगर आप जो Address Object बना रहे हो उसको क्या आप स्टैटिक राउट कॉन्फ़िगरेशन के लिए अवेलेबल कराना चाहते हो। अगर आपको अवेलेबल कराना है तो आप उसको क्या करोगे, इस ऑप्शन को ऑन कर दोगे तो वो क्या हो जाएगा, जो आप इस पर्टिकुलर Address Object को बनाओगे वो क्या होगा हमारा, जब स्टैटिक राउट हम लोग कॉन्फ़िगर करने जाएंगे उसमें दिखने लगेगा ये पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट। कैसे दिखेगा वो हम लोग जब कॉन्फ़िगर करने करने जा रहे हैं अभी तो हम लोग करके देखेंगे। सबसे पहले हम मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं क्रिएट करता हूँ सिंगल आईपी के लिए ये करता हूँ। तो सिंगल आईपी के लिए देखिए यहाँ पे सिंगल आईपी का ऑप्शन नहीं है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, सबनेट ही यूज कर सकते हैं। सबनेट में मैं क्या कर रहा हूँ, होस्ट वन के लिए ये कर रहा हूँ, मैं होस्ट वन के लिए Address ये ऑब्जेक्ट क्रिएट करके दिखाता हूँ मैं। जैसे कोई भी आईपी आप ले सकते हो, मैं ले रहा हूँ ten dot ten dot ten dot one, जो मेरा क्या था होस्ट वन का आईपी Address था, और इसका सबनेट मास्क मैं दे दूंगा स्लैश थर्टी टू। तो ये क्या हो गया, सिंगल इसके लिए हो गया। अब एक चीज और ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्या, यहाँ पे एनी है। अभी मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अगर कोई पर्टिकुलर एक इंटरफेस अगर सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे अगर हम लोग टोपोलॉजी में जाएंगे तो जो हमारा होस्ट वन है वो किस में है, हमारे लैन सबनेट में है, पोर्ट टू में है। और पोर्ट टू क्या है हमारा, अगर यहाँ पे देखेंगे तो लैन है। तो अगर मैं इसको लैन के लिए ये करता हूँ, इस Address को क्रिएट करता हूँ, तो क्या होगा, ये Address ओनली हमारे क्या होगा कि जब हम लोग लैन वाला इंटरफेस सेलेक्ट करेंगे पॉलिसी या NAT पॉलिसी में, तभी ये Address हमें विजिबल रहेगा, अदरवाइज ये Address विजिबल नहीं होगा। मैं अभी आपको दिखाऊंगा। मैं क्या करता हूँ, उसके पहले मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि हमें इसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकें। मैं किस नाम से बनाया हूँ, सिंगल आईपी से। मैंने क्या किया, इसको ओके कर दिया। और देखिए स्टैटिक राउट कॉन्फ़िगरेशन वाला मैंने ऑप्शन अभी डिसेबल कर रखा, मैं ये भी बताऊंगा आपको। मैंने ओके कर दिया, ये नया ऑब्जेक्ट हमें ऑलरेडी हमारा बन गया सिंगल आईपी के नेम से। मैं चलता हूँ firewall पॉलिसी पे, एंड firewall पॉलिसी में मैं क्या करता हूँ, जो हमारा ऑलरेडी ये पॉलिसी बना हुआ है इसमें मैं क्या करता हूँ, ये वैन और डीएमजी सेलेक्ट है। मैं देखता हूँ कि क्या मैंने जो अभी Address बनाया था वो दिख रहा है क्या हमारे इस लिस्ट में। तो अगर आप देखोगे तो ये लिस्ट में नहीं दिख रहा है। क्यों? क्योंकि हमने जो पॉलिसी बनाया था वो किसके लिए बनाया था, इंटरफेस मैंने सेलेक्ट किया था एनी के जगह पे लैन, ठीक है, पोर्ट टू सेलेक्ट किया था। और यहाँ पे क्या हमने पोर्ट टू सेलेक्ट नहीं कर रखा है। मैं क्या करता हूँ, यहाँ से वैन हटा के मैं क्या करता हूँ, लैन सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने लैन सेलेक्ट किया और सोर्स पे मैंने क्लिक किया, ये देखिए सिंगल आईपी हमने यही बनाया था ना अभी Address Group, तो ये आईपी हमें यहाँ पे दिखने लगा। तो आपको समझ में आ गया होगा। अगर मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, अगर फिर से मैं डीएमजी सेलेक्ट कर देता हूँ और प्लस पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए डीएमजी के लिए वो Address Group जो हमने बनाया था वो अवेलेबल नहीं है। ओनली किसके लिए अवेलेबल है? हमारे लैन के लिए। हमने किसने किसके लिए बनाया था? लैन के लिए, और लैन पे वो Address Group हमारा अवेलेबल है। तो ये चीज तो आपको समझ में आ गया। अब हम लोग चलते हैं एक और ऑप्शन जो था उसको क्लियर करते हैं। हम लोग Network में चलते हैं, स्टैटिक राउट में चलते हैं एंड स्टैटिक राउट में चल के अगर हम लोग क्रिएट पे ये करते हैं, क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे देखिए, अभी देखिए अभी हमारे पास सिर्फ क्या ऑप्शन है, सबनेट एंड इंटरनेट सर्विसेज, दो ही चीज का ऑप्शन है। मैं क्या करता हूँ, मैं वापस चलता हूँ अपने Address टैब पे एंड जो मैंने Address बनाया था इसको मैं क्या करता हूँ, स्टैटिक राउट कॉन्फ़िगरेशन के लिए इनेबल करता हूँ एंड देखता हूँ क्या इसका ऑप्शन आ रहा है कि नहीं हमारे स्टैटिक राउट में। मैं Network पे चला, वापस स्टैटिक राउट्स में चला एंड अब मैं अगर क्लिक करने जा रहा हूँ क्रिएट न्यू पे, तो यहाँ पे देखिए subnet net named address and internet services, तीन ऑप्शन आ रहे हैं। अगर आप कंपेयर करना चाहो तो ये देखो, ये पहले का हमारा ऑप्शन है, इसमें क्या था, सिर्फ सबनेट एंड इंटरनेट सर्विसेज। हमारा ये जो नेम्ड Address है ये अभी ये ऑप्शन आ गया। और नेम्ड Address में अगर हम लोग देखेंगे तो क्या आ रहा है, ये देखिए सिंगल आईपी। ये सिंगल आईपी हमने क्या किया था, ये ऑब्जेक्ट बनाया था। तो अगर किसी आप पर्टिकुलर Address Object को क्रिएट कर रहे हो और उसको अगर आपको ये स्टैटिक राउट के लिए अवेलेबल कराना है तो आप उस पर्टिकुलर ऑप्शन को इनेबल कर सकते हो। किस ऑप्शन को? ये स्टैटिक राउट कॉन्फ़िगरेशन वाले ऑप्शन को। मैं क्या करता हूँ, इसको डिसेबल कर देता हूँ। सिंगल आईपी तो आपने मतलब कि देख लिया कि कैसे हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं। मैं एक और Address क्रिएट करता हूँ, Address Object, एंड इस इस बार मैं क्या करूंगा, होल सबनेट के लिए क्रिएट करूंगा। मैं सबनेट क्या लेता हूँ, फिर भी फिर मैं लैन सबनेट ही लेता हूँ। कैसे क्रिएट कर सकते हैं हम लोग, इसमें आईपी ले सकते हैं हम लोग, पूरा सबनेट जैसे लेना है तो मैं क्या करूंगा, ten dot ten dot ten dot zero और स्लैश में इसको क्या कर दूंगा, अगर अगर पूरा सबनेट लेना है हमें तो स्लैश ट्वेंटी फोर मैं इसको कर दूंगा। ये क्या होगा, पूरे 255 जो ये है होस्ट हमारे आईपी हैं वो सारे इस सबनेट में आ जाएंगे। और हमारा ये पूरे इसके लिए मैं यहाँ पे ये दे देता हूँ, मैं इसके लिए किसके लिए क्रिएट किया मैंने, सबनेट के लिए। मैं क्या करता हूँ, ऐड कलर आप अपने हिसाब से दे सकते हो, मैं ग्रीन दे देता हूँ, ग्रीन नहीं, मैं क्या करता हूँ पिंक दे देता हूँ। ओके, एंड अगर आप देखो इस बार, तो इस बार मैंने जो ऑब्जेक्ट बनाया उसमें अगर इंटरफेस रेफरेंस देखो आप, तो इंटरफेस रेफरेंस कुछ भी नहीं है। मींस क्या, ये सारे इंटरफेसेस के लिए अवेलेबल होगा। अगर देख रहे हो यहाँ पे आप, तो ये एनी के लिए अवेलेबल है। तो अगर हम लोग firewall पॉलिसी में जाते हैं और हम लोग क्या करते हैं, पॉलिसी को ऑब्जेक्ट ये करके एडिट करके देखते हैं, तो यहाँ पे वैन सेलेक्टेड है। अगर वैन में भी मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो, ये जो सबनेट मैंने अभी क्रिएट किया था ये वैन के लिए भी अवेलेबल है।
आउटगोइंग इंटरफेस पे मैंने क्या सेलेक्ट कर रखा है, डीएमजी। तो मैं डेस्टिनेशन में ट्राई करता हूँ, देखिए डेस्टिनेशन में भी हमारा ये अवेलेबल है जो हमने सबनेट Address Group बनाया था, Address Object बनाया था, सॉरी। फिर मैं क्या करता हूँ, हमने क्या क्या देख लिया, हमने आईपी एंड नेटमास्क क्रिएट करके देख लिया। मैं आईपी रेंज के लिए क्रिएट करता हूँ। अभी मैं क्या करता हूँ, सेम सबनेट में जो हमने क्रिएट किया, इसमें तो होल सबनेट ले लिया हमने। मैं क्या करता हूँ, एक Address बनाता हूँ जिसमें मैं क्या करता हूँ, आईपी रेंज नेम से बनाता हूँ, और जिसमें मैं क्या करूँगा, अगर हम लोग बोले तो आईपी रेंज अगर हम लोग लेना, हम लोगों को लेना है, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, कलर चेंज कर लेता हूँ, मैं ऑरेंज दे देता हूँ। एंड आईपी रेंज हम लोग ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। एंड आईपी रेंज जैसे ही आप ऑप्शन सेलेक्ट किए, यहाँ पे देखो मैं ten dot ten dot ten dot one two ten dot ten dot ten dot ten, यहाँ पे मैंने क्या किया, दस आईपी सेलेक्ट किए। और अगर आप चाहो तो स्टैटिक राउट कॉन्फ़िगरेशन के लिए इसको इनेबल कर सकते हो, अदरवाइज आप सिंपली ओके कर दो। ये देखो हमारा आईपी रेंज के लिए Address Object क्रिएट हो गया। वापस मैं चलता हूँ firewall पॉलिसी में, देखता हूँ कि ये Address Object जो है वो हमारे पॉलिसी में दिख रहा है कि नहीं। मैंने डबल क्लिक किया एंड प्लस पे क्लिक किया मैंने, और ये देखिए आईपी रेंज हमारा दिख रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहीं पे देखोगे तो इंटरफेस क्या है, एनी है, मतलब सारे इंटरफेसेस के लिए अवेलेबल है। चलता हूं मैं Address Group पे, मैं नेक्स्ट क्रिएट करके एफ क्यू डी एन आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ। एफ क्यू डी एन क्या होता है, एफ क्यू डी एन मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, ये जी जैसे जी मेल डॉट कॉम हो गया, log in dot Microsoft dot com हो गया, ये सब हो गया। तो मैं क्या करता हूँ, एक क्रिएट न्यू करता हूँ, Address क्रिएट करता हूँ और मैं इसको क्रिएट करता हूँ फेसबुक के लिए, ठीक है, F Q D N Facebook, मैं नाम दे रहा हूँ ऐसा, आप कुछ भी दे सकते हो। चलो फेसबुक नहीं, मैं यूट्यूब के लिए क्रिएट करता हूँ, ठीक है, यूट्यूब के लिए क्रिएट करता हूँ, ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ मैं एफ क्यू डी एन, और यहाँ पे कैसे लिखेंगे हम लोग, Y O U T U B E dot com. ये हमारा हो गया इंटरफेस। आप सेलेक्ट कर सकते हो किस पर्टिकुलर इंटरफेस के लिए आपको ये करना है। स्टैटिक राउट के लिए कॉन्फ़िगरेशन के लिए अगर आपको इनेबल करना है तो वो भी इनेबल कर सकते हो। मैं क्या कर रहा हूँ, इंटरफेस एनी रहने दे रहा हूँ और स्टैटिक राउट कॉन्फ़िगरेशन मेरे को नहीं चाहिए। मैंने ओके किया और ये देखिए एफ क्यू डी एन यूट्यूब यही क्रिएट किया था ना हमने। और ये ऐसा क्यों दिखा रहा है, क्योंकि ये रिजॉल्व नहीं हुआ। क्यों रिजॉल्व नहीं हुआ, अगर आप पॉलिसी में जाओ तो देखो हमारा इंटरनेट से कम्युनिकेट करने के लिए अभी कोई पॉलिसी नहीं है। यहाँ पे देख लो, अगर आप देखोगे तो पोर्ट वन जो हमारा वैन है, लैन से वैन की तरफ कम्युनिकेट करने के लिए कोई पॉलिसी नहीं है। मैं क्या करता हूँ, एक पॉलिसी क्रिएट कर देता हूँ और देखता है कि रिजॉल्व हो रहा है कि नहीं। इंटरनेट नेम से मैं क्रिएट कर रहा हूँ, इनकमिंग इंटरफेस जो हो रहा होगा हमारा लैन हो जाएगा, आउटगोइंग वैन हो जाएगा। सोर्स Address मैं ऑल ले ले रहा हूँ, डेस्टिनेशन ऑल ले ले रहा हूँ, सर्विसेज भी ऑल ले ले रहा हूँ, ओके।
अभी भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारा जो NAT है वो भी कॉन्फ़िगर है। एनीवे NAT भी कॉन्फ़िगर नहीं है। एनीवे हमने क्या किया है, पॉलिसी ऑलरेडी डिटेल्ड में हमने पढ़ रखा है, तो आप उस वीडियोस को रेफर कर सकते हो। अभी हमने क्या दिखा, एफ क्यू डी एन का टाइप देख लिया, कैसे हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं। अब हम लोग जियोग्राफिक कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं वो देख लेते हैं। तो उसके लिए हम लोग चलेंगे एड्रेसेस पे। एड्रेसेस पे जाके हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे, एड्रेसेस पे क्लिक करेंगे एंड मैं क्या कर रहा हूँ, ज्योग्राफी के नाम से ही बनाता हूँ। ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ मैं ज्योग्राफी, कलर मैं चेंज करता हूँ, कलर मैं ब्लू दे देता हूँ। एंड यहाँ पे देखो ज्योग्राफी में देख रहे हो तो आप एरिया वाइज नाम आ रहा है, जैसे कि कंट्री वाइज अफगानिस्तान आ गया, फिर आपका अल्बेनिया आ गया, अल्जीरिया आ गया। मैं क्या करता हूँ, मैं बनाता हूँ इसको इंडिया के लिए। ये देखिए, ठीक है, इंटरफेस आप जिस इंटरफेस के लिए क्रिएट करना चाहते हो, मैं सिंपली क्या करूँगा, इसको ओके करूँगा। और ये देखिए, अगर आप देखते हैं तो ये देखिए ज्योग्राफिक में हमारा इंडिया के हिस्से एक Address Group बन गया। नेक्स्ट हमारा क्या था, नेक्स्ट हमारा था डायनेमिक। डायनेमिक हम लोग क्या सेपरेट पढ़ने वाले हैं अलग से। Device MAC address, device MAC address का अगर ये करना है तो कैसे क्रिएट कर सकते हैं हम लोग, क्रिएट न्यू पे जाएंगे, एड्रेसेस पे जाएंगे, मैक Address से एंड कलर मैं कुछ भी ले लेता हूँ, जैसे मैं ले लिया, ये ले लिया। मैं ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ device MAC address. And device MAC address का यहाँ पे जो टर्म होता है वो क्या होता है, वो होता है हर दो इसके बाद आपका कॉलन यूज करना पड़ता है। जैसे मैं मैक Address कुछ भी रैंडम ले ले रहा हूँ, A A colon zero zero colon zero A colon B C colon A D colon दो दो चार दो छः दो आठ दो दस कॉलन थ्री जीरो। ऐसा क्या होता है, ये पर्टिकुलर आपका मैक Address का अगर आप यही स्विच पे देखोगे या डिवाइस पे देखोगे तो उसको अलग फॉर्मेट में दिखाएगा। बट यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन होता है, मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप लोग पिछला वीडियो हमारा फॉलो कीजिए जहाँ पे हमने पॉलिसी बनाया था मैक Address के बेस पे, तो उसमें आपको डिटेल में पता चल जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, हम लोग हर दो इसके बाद जो हमारा मतलब ये होता है उसके बाद हम लोग कॉलन यूज करते हैं। ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है किसके लिए, हमारे FortiGate firewall के लिए। और मैंने क्या किया, सिंपली इसको ओके किया इंटरफेस यानी, और मैंने ओके कर दिया। ये देखिए हमारा Address डिवाइस, ये देखिए मैक Address बेस पे भी हमारा क्या हुआ, Address Object क्रिएट हो गया। अब मैं आपको थोड़ा सा ये जो हमारा Address टैब है ये जो हमारा पेज दिख रहा है, इसको मैं जाते जाते एक बार आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये टाइप ऑफ हमारा ये है, क्या है, Address Object कौन सा टाइप है, इसमें उसका नाम, जो हमारा Address Object है उसका नाम, क्या नाम हमने दिया है, फिर उसके डिटेल में क्या दिया है। जैसे यहाँ पे अगर आप एफ क्यू डी एन में देखोगे तो यूट्यूब डॉट कॉम से बनाया था मैंने। यहाँ पे क्या हमने यहाँ पे एक रेंज बनाया था 10.1 से 10.10 के लिए। फिर इंटरफेसेस, किस पर्टिकुलर इंटरफेस के साथ आप उस Address Group को, सॉरी Address को मैप कर रहे हो। फिर टाइप, कौन से टाइप का है, और रेफरेंस मतलब कहाँ यूज हो रहा है। अगर आप इसका बात करें, हमारा ये S S L V P N tunnel जो कि ऑलरेडी मतलब कि एक प्री डिफाइंड Address Group है, अगर इसके रेफरेंस में देखो तो वन दिख रहा है, मतलब कि ये क्या हुआ है, एक पर्टिकुलर लोकेशन पे यूज हुआ है। अब कहाँ पे यूज हुआ है मैं आपको यहाँ से दिखा सकता हूँ। जैसे ये रेफरेंस में वन दिख रहा है, आप इस पे क्लिक करोगे तो ये देखो फुल एक्सेस करके S S L V P N web portal के अंदर फुल एक्सेस है, वहां पे ये हमारा पर्टिकुलर Address Object यूज हुआ है। तो I hope आप लोग को Address Object क्या होता है वो पता चल गया। मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, Address Group आपको बना के दिखाता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, ये जो एड्रेसेस हमने बनाया उसी का मैं क्या करूँगा, एक ग्रुप बनाऊंगा। क्रिएट, मैंने क्या किया, मैं बना देता हूँ Address Group के नाम से ही बना देता हूँ, ठीक है। आपको अपने मतलब कि जो भी ये करना है वो बना सकते हो। मैं रेड कलर ले लिया और इस ग्रुप का मेंबर मैंने किसको रखना है, आईपी रेंज को मैंने रख लिया। फिर हमने और क्या बनाया था, सबनेट बनाया था, सबनेट को रख लिया मैंने, सिंगल आईपी को रख लिया और मैं ओके कर दिया। तो ये देखिए, ये तीन Address Group जो थे वो मेरे एक पर्टिकुलर, सॉरी तीन जो एड्रेसेस थे, Address Object थे, वो हमने एक सिंगल Address Group Object में कॉल कर दिया। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Address Group Object के नाम से जानते हैं, जिसमें हम लोग more than one address object को कॉल कर सकते हैं for our easy configuration. I mean जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन है उसको कॉम्प्लिकेटेड ना करते हुए इजी बना सकते हैं उसको। अगर हम लोग मल्टीपल Address Group को, Address Object को हम लोग एक सिंगल Address Group में कॉल कर रहे हैं एज पर रिक्वायरमेंट, ठीक है। तो I hope आप लोग को वीडियो समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।